किसी के उपर में सक करना ये बुरी आदत है जिहां लोग कुछ लोग हमें बुरा कहता है इसे मुझे कुछ फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि हालत ने हमें सक करने की आदत बना दिया पड़ोशी राज्य की गाड़ी जब आते हैं तो स्वस्ताओं कहीं अंधर में किसी बच्ची को पढ़ानी के नाम पर लेके जा रहे होंगे मटर साइकल में दो या तिन लड़की गुमा रहे हैं मुझे सक लगता है कहीं ये लड़की को बाहर तो नहीं ले जाएगा बेचने के लिए क्योंकि लड़की की खरीदारी ज्यादा होती हैं माबापर होती हैं जब लड़की नहीं मिलती हैं बच्चे नहीं मिलती हैं मैं हार बेखते को सक करता हूँ, क्योंकि ये सक करने की आदत खराब होते हुए, मैं जानता हूँ ये खराब है, लेकिन हालात ने ऐसा बना दिया, जागरुकता की जदा सोच हर समाज को लेना चाहिए कोई भी गाउपरिवार से बच्चे लापता ना हो, कोई बच्चे को अपरण करने वाले इसे आते नहीं है, बहार ले जाने वाले जो एजेंट होते हैं, ट्राफिकर होते हैं, इनसे बचाने के लिए जागरुकता में हर समाज को आगयाना जरूरी है हम जागरुपता में विश्वास करते हैं समाज को सिक्षित और जागरुपता में अगर समाज मजबूती में है तो तसकर को हम कंट्रोल कर सकते हैं लोगों के अंदर में और समाज के अंदर में जागरुपता में आना जरूरी है झाल